हेलो बच्चों, तो कैसे आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है अभय सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत है jnv mantra पर। बच्चों, आप सभी को पता ही है कि आप सभी का एग्जाम जो है बीस जनवरी को होने वाला है बच्चों, ठीक है, बीस जनवरी को होने वाला है। इसी को ध्यान में रखते हुए मैं अपने चैनल के माध्यम से बच्चों आप सभी के लिए महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला शुरू कर दिया हूं और ये इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है आप सभी के लिए। तो आज की क्लास को मिस नहीं करना है बच्चों, और आगे जितने भी मैं क्लास अपलोड करूंगा आप सभी के लिए, मतलब कि जितना भी मेरा वीडियो जाएगा आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा एग्जाम के दृष्टिकोण से बच्चों, ठीक है। तो आपको वीडियो को मिस नहीं करना है, फटाफट चलिए आइए कमेंट सेक्शन में भी आप जुड़ जाइएगा और वहाँ से कमेंट्स करते रहिएगा। मैं एक एक इम्पोर्टेंट प्रश्न को कराऊंगा बच्चों, और जो भी आप सभी को लगेगा कि इसका आंसर ये है तो आपको बताते रहना है, ठीक है। तो चलिए आइए, पहला हम लोग स्टार्ट करते हैं मानसिक योग्यता परीक्षण वाले सेक्शन से। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाली है बच्चों इसमें, ठीक है। तो चलिए देखिए, यहाँ पर आपको कुछ निर्देश दिया गया है भाग वन को करने के लिए, ठीक है बच्चों। भाग वन को करने के लिए यहाँ पर कुछ आपको इम्पोर्टेंट निर्देश दिया गया है। निर्देश पढ़ने के बाद ही हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक से लेकर चार तक यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों क्वेश्चन दिया गया है। इसमें आपको बताना है कि कौन जो है भिन्न है, यानी कि इसमें जो है ना कोई तीन, ठीक है बच्चों, कोई तीन आपका एक जैसा रहेगा और एक जो है भिन्न रहेगा। उसी जो है असंगत यानी कि जो आपका भिन्न चित्र है उसे ही हमें क्या करना है, ढूंढना है, ठीक है। तो चलिए आइए क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। ये वाला क्वेश्चन नंबर से शुरू करते हैं। इसमें देखते हैं कि कौन सा चित्र जो है एक समान नहीं है, यानी कि कौन सा भिन्न है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर देखिए, ये जैसा इमेज बना हुआ है सेम वैसा ये भी है, और ऐसा यानी कि ये तीनों एक जैसा है बच्चों, ठीक है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि इन तीनों से ये जो भिन्न है ना, जो भिन्न हम लोग का इमेज है वो ये वाला है, ठीक है बच्चों। यानी कि ए का हम क्वेश्चन नंबर ए की बात करें तो डी वाला हम लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर टू की हम बात करें। क्वेश्चन नंबर टू वाले को हम लोग देख लें बच्चों, यहाँ पर हम लोग देख लें क्वेश्चन नंबर टू वाले को देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू वाले को हम देखेंगे तो यहाँ पर बच्चों हम बता दें आपको कि क्वेश्चन नंबर टू का जो सही आंसर हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा बच्चों, ठीक है। क्योंकि जितने भी आपका अन्य शेष जो भी आपका इमेज है बच्चों वो क्या है, टू अपान थर्ड भाग जो है इसका रेखांकित है, ठीक है ना, याद रखेंगे, छायांकित है मतलब कि रंगा हुआ है, ठीक है। लेकिन डी वाला जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक बच्चों। चलिए तीसरे क्वेश्चन पे हम लोग आएंगे बच्चों। तीसरे क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पर देखिए तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बी, सी और डी वाले में यहाँ पर देखिए तीनों में जो सब गोला है ना बच्चों वो सफ़ेद है, ठीक है। लेकिन ए वाला जो आप देखेंगे तो इसमें देखिए एक सफ़ेद हो गया है और एक काला है, ठीक है। यानी कि इन तीनों से यानी कि इन तीनों से कौन सा भिन्न हमारा हो जाएगा, कौन सा इमेज भिन्न है बच्चों, तो तीनों से भिन्न हम लोगों का ए वाला है, ठीक है। यानी कि थ्री का ए सही हो जाएगा, ठीक है बच्चों। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चार की तरफ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार को देख लीजिए बच्चों। यहाँ पर देखिए सभी के यहाँ पर पीछे तीर के जैसा निशान लगा हुआ है बच्चों, यहाँ पर देखिए, ठीक है। लेकिन हम इस इमेज को देख रहे हैं तो यहाँ पर देखिए तीर नहीं है बल्कि दूसरे जैसा इमेज बना हुआ है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर इसका पूंछ नहीं बना हुआ है, यानी कि फोर वाले का सी हम लोगों का सही आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर भाग दो लिखा है, यानी कि सेकेंड पार्ट को देखेंगे बच्चों। यहाँ पर देखिए दिया गया है क्वेश्चन, यहाँ पर जो है आपको समरूप चित्र को ढूंढना है, यानी कि ये आपकी प्रश्न आकृति है और ये आपकी उत्तर आकृति है। प्रश्न आकृति जैसा बना हुआ है ठीक उसी तरीके से यहाँ पर आपको वैसा ही इमेज, डिक्टो इमेज को चुनना होगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए आइए क्वेश्चन नंबर फाइव को हम लोग देखेंगे। थोड़ा सा मैं इसे जूम कर दे रहा हूं ताकि आप सभी को भी अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये इमेज है ना, इसी के जैसा इसमें ढूंढना है। तो यहाँ पे साफ साफ हमें दिखाई दे रहा है बच्चों कि फाइव का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी वाला, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स के तरफ हम लोग देखेंगे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स के तरफ हम लोग देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर बी वाला हो जाएगा। ये बहुत ही आसान है क्योंकि देखिए प्रश्न चित्र जैसा बना हुआ है वैसा ही हमें आंसर चित्र में से ढूंढना होता है। तो आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, बी वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं सेवन वाला। सेवन वाले में हम लोग देखेंगे बच्चों तो देखिए ये आपका प्रश्न आकृति है और ये हम लोग का उत्तर आकृति है। एकदम ऐसा ही सटीक इमेज कौन सा मिल जा रहा है बच्चों, हमें हमें मिल जा रहा है आपका ए वाला बच्चों, ठीक है। सात का ए वाला हो जाएगा। चलिए आइए आठ वाले में हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट में। तो क्वेश्चन नंबर एट में थोड़ा सा बहुत अच्छे से हम लोग देखेंगे बच्चों, क्योंकि ये देखिए दोनों इमेज वैसा ही है, सेम सेम, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम देखेंगे डी वाले में कुछ अलग यहाँ पे पार्ट बना दिया गया है, तो इसलिए हमारा ये आंसर नहीं होगा बच्चों, बचा बस ये वाला सी वाला। तो सही आंसर हम लोगों का एट का जो है सी वाला हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग, एक ये दूसरा वाला पार्ट खत्म हो गया बच्चों। तीसरा वाला पार्ट हम लोग देखेंगे। यहाँ पर देखिए तीसरा वाला पार्ट में क्या है, तीसरा वाला पार्ट में बच्चों यहाँ पर देखिए नौ से बारह तक दिया गया जो क्वेश्चन है, यानी कि नौ दस ग्यारह बारह, इसमें हमें क्या करना है बच्चों, एक जो भाग है ना, यानी कि एक पार्ट जो है वो लुप्त है, यानी कि एक पार्ट मिसिंग है, और इन्हीं चारों में से कौन सा यहाँ पर पार्ट आएगा जो इस पूरे इमेज को फुलफिल करेगा, वैसा ही हमें पैटर्न को ढूंढ के इसमें बैठाना है बच्चों, ठीक है। तो चलिए आइए क्वेश्चन नंबर नाइन को हम लोग देखेंगे। यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लेंगे अच्छे से। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कुछ इस प्रकार से चित्र जो है बन रहा है बच्चों, ठीक है, कुछ इस प्रकार से चित्र बन रहा है। तो आप अब इसमें से कौन सा ऐसा इमेज आपको ढूंढना है जो इसको पूरा करे, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि ये वाला अगर मैं रखते हैं यहाँ पर ये वाली लाइन, तो इस चित्र को क्या कर रही है, पूरा कर रही है, यानी कि इसका सही आंसर कौन हो जाएगा बच्चों, ए वाला हो जाएगा, यानी कि नाइन का क्या हो जाएगा बच्चों, ए वाला हम लोगों का सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं हम लोग बच्चों, टेन को हम लोग देखेंगे। टेन का देखिए बच्चों, टेन वाले में हम लोग क्या करेंगे, कुछ इस प्रकार से इमेज ये बना हुआ है और यहाँ पर ऐसा ही पार्ट हमें ढूंढना है। तो आपको क्या करना है, एक इसमें का ऐसा इमेज ढूंढ लीजिए एकदम सेम सेम, ठीक है, और वैसा ही इमेज देखिए इसमें कहाँ बना वही वाला यहाँ पर लाकर रखेंगे, मतलब कि डायरेक्शन को भी देखना है बच्चों। तो यहाँ पर आप देखिए टेन का हमें बी वाला मिल जाएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला इमेज यहाँ पर पूरा अच्छे से इसको क्या कर देगा, देखिए इस ऐसे यहाँ पर रहेगा बी वाला इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पर हम बी को रखेंगे तो कैसे बनेगा बच्चों, यहाँ पर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर बी वाला बन जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर हम लगा देंगे इसको बी वाले को, ठीक है। चलिए आइए टेन का बी हो जाएगा सही हम लोग का आंसर। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए, यहाँ पर यहाँ पर देखिए बच्चों इस तरीके का इमेज एक बना हुआ है, ठीक है, ये ऐसे बना हुआ है बच्चों और एक ऐसे है, ठीक। तो यहाँ पर कौन सा इमेज हमें लाना है, यहाँ पर आपको देखना है ऐसा इमेज लाना है जो कि इस इमेज को अच्छे से पूरा कर सके, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि इसका अगर मैं बी वाला ले लेते हैं, बी वाला पार्ट, यानी कि ये बी वाला पार्ट, तो अच्छे से हम लोगों का ये इमेज फुलफिल हो जाएगा, आकृति हमारी पूर्ण हो जाएगी। इसका मतलब सही आंसर हम लोगों का इलेवन का बी वाला हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए ट्वेल्व का हम लोग देखेंगे, बारह का देखेंगे हम लोग।
ट्वेल्व का आप लोगों का बच्चों क्या हो जाएगा, ट्वेल्व का आपका ये सी वाला सही हो जाएगा बच्चों, सी वाला सही हो जाएगा। देखिए कैसे, यहाँ पर देखिए पहले वाले बॉक्स में एक प्लस बढ़ रहा है, दूसरे पहले वाले में एक था, दूसरे वाले में बच्चों दो हो जा रहा है, तीसरे वाले में तीन है बच्चों, ठीक है, और चौथे वाले में क्या हो जाएगा, यानी कि सी वाले इमेज में कैसा है आपको सेम, आपको जैसे बढ़ रहा है उसी के हिसाब से आना चाहिए। लेकिन आपको याद रखना है घड़ी के विपरीत दिशा के क्रम में ये मतलब कि बढ़ रहा है, यानी कि ये एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, याद रखेंगे बच्चों, ये क्लॉकवाइज नहीं है, एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है, आपको याद रखना है। तो इसका सही आंसर आपका सी वाला हो जाएगा बच्चों। सो I hope कि ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा बच्चों। फिर भी आपको कुछ भी अच्छे से नहीं समझ में आया होगा तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिख कर हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है बच्चों। और ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो को पाने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद बच्चों।